पात जब Australia की आती है तो सिर्फ पंजाब हर्याना नहीं पुरे इंडिया से ही students का रुजहान जो है Australia की तरफ देखा जाता है और अब बात करें Feb Intake की जो students apply करना चाहते हैं पंजाब हर्याना के students की बात तो करेंगी साथ-साथ बाकी स्टेट से भी बहुत सारी queries हमें जो आ रही हैं लगाता उन सबको भी एक सही दिशा दिखाने की कोशिश जरूर करेंगे ताकि सही decision के साथ आप आगे बढ़ें और FEP intake में अपनी seat ले सकें और timely पूरा process अपना complete कर सकें स्वागत है आप सभी का मैं हूँ हर जोद कौर और आज Australia के बारे में ये complete information आपके साथ discuss करने जा रही है Navigators overseas से Visa expert Mrs. Veena Gul मैम हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है मैम नमस्कार नमस्कार तो सबको पहले बता दूँ के मैम का तकरीबन 26-27 साल का experience है और इसी experience के चलते मैम अक्सर students को अच्छी अच्छी बाते गाइड करते हैं ताकि student चाहे किसी भी profile का हो उसे पता हो मैंने कैसे सही ढंग से आगे बढ़ना है और अपना visa हासिल करना है तो मैम Australia की बात कर रहे हैं तो पहले तो मैं ये भी जाना चाहूंगी पंजाब, हर्याना student के इलावा और कौन-कौन सी states में बहुत ज़ादा रुजहान जो है Australia के लिए देखा जाता है हरजूत पूरे इंडिया से ये बच्चे जा रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है लेकिन ये है कि गुजराद, पंजाब, हर्याना साउथ में आंधरा से तो ये बच्चे ज़ादा जाते हैं या साउथ में कुछ और मार्केट भी हम कहें कि तामिलनाडो या उधर से भी बच्चे जाते हैं लेकिन ज़ादा तर जो बच्चे हैं वो गुजराद और पंजाब और हर्याना ये बहुत ज़ादा तादाद में जाते हैं जी जी तो आगे मैं मैं फैबिन टेक की बाद करना चाहा रही हूँ पहले तो ये भी बताईएगा जैसे पंजाब हर्याना के स्टूडेंट्स को लेकर तोड़ी सकती जो है पिछले समय में देखने को मिली ऐस्ट्रेलिया की तरफ से उसके बाद और हर्याना के स्टूडेंट्स की बहुत सहरी कोईरी जैंपंजाब के स्टूडेंट्स की कोईरी सो है ही तो उन सब स्टूडेंट्स को अब क्या कहना चाहेंगी जैसे ही नए साल की शुरात होगी तो क्या इन सभी students के लिए धेर सारी options जो है open होने वाली है उस्ट्रेलिया में बिल्कुल अब आप देखो कि जैसे इस समय देखा जा रहा है कि visa कम आ रहे हैं market में या ना के बराबर हैं GT में तंग कर रहे हैं ऐसी जैसी नया कोटा आएगा जो फैबिन टेक के लिए नय साल का तो आप देखना इतने सारे visa आएंगे और जो profile बहुत अच्छी नहीं है धक्के में वो भी निकल जाएंगे काफी सारे बच्चे उनके भी visa आएंगे और उसके बाद युनिवर्स्टी अपनी GT बहुत easy कर देंगी जब visa निकलने लगता वो जीटी easy कर देंगे फिर जब उसके बाद जब इनका quota खतम होने लगेगा फिर वो जीटी strict कर देंगे क्योंकि वो visa rejection आने लगेंगे तो बेटर है कि बच्चे अगर time के साथ इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए immediate अगर apply करेंगे तो वो rejection से बच सकते हैं लेकिन ख नहीं है तो इन सब चीजों पर अगर स्टूडेंट ध्यान रखेंगे तो visa possibilities बहुत जादा है क्योंकि हर country में जो है एक तो हमारा जो student visa के थ्रू जितने बच्चे पढ़ने जा रहे हैं तो international fees के रूप में देखा जाए तो बहुत पैसा उन country को मिल रहा है यह बहुत जो weekly मिल रहा है उसमें काम कर रहे हैं तो वो भी एक उनकी जो labor shortage है उसका भी वो एक जरिया बनता है पूरा काने का तो वो देना चाहते हैं लेकिन वो नहीं चाहते कि यह visa misuse ho misuse का मतलब क्या है कि बच्चा पढ़ने ने जा रहा है काम की तरफ ज्यादा ध्यान दे रहा है और मतलब उस टाइप के जो चीज़ें आने लगते हैं वो उस country को एक bad name देती हैं उस चीज़ें वो बचाने के लिए या unwanted लोग ऐसे चले जाएं जो कि पढ़ाई के बहाना लेके वो visa का misuse हो रहा है उन चीज़ें से बचाने के लिए इतना control किया जाता है जी तो मैम जैसे हम देखें अस्ट्रेलिया के जब भी बात होती है उसका procedure बाकी country से थोड़ा different जरूर माना जाता है documentation की बात करें वो भी बाकी country से different रहता है बहुत ही complex जो है हम इसका procedure मानती है तो फिर right time आप students को हम ऐसे जैसे बोल रहे हैं अब ही apply करें तो सही है लेकिन exact कितना time लगता है पूरे procedure में चाहिए हम GT की बात कर लें चाहिए के वीजा आने तक की बात करें पूरा complete process के लिए कितना time चाहिए देखो हर्जोत एक file है जिसको की हो सकता है GT offer letter में पूरा one month में सब complete हो जाए जी हो सकता है दूसरे को दो महीने लगें मान लीजी किसे ने income tax return नहीं apply किया लोन नहीं apply किया financial documents की उनको requirement है तो उनका जब bank का system उनको loan देगा उनका जब CA उनकी income tax return बरके देगा तो यह सारी shortage papers की होने से time लगता है और अगर यह papers पूरे हैं और academic requirement student पूरी कर रहे है तो university की तरफ से उतना time नहीं लगता है यह मान के चल सकते हैं कि three to four weeks तो हम किसी campus खुले हुए हैं तो वो थोड़ा ज्यादा फास्ट है 10 to 15 डेज का process उनका रहता है लेकिन अगर हम time bound होके चले तो student की documents अपने बनाने में कितना time लगता है यह उस पे depend करता हूँ university पे depend नहीं गरता है चले ठीक है और इस वीडियो के अखीर में आखिर में मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप students को guide ज़रूर कीजिए कि जो अभी apply करने के बारे में सोच रहे हैं अब intake पर focus करें किन-किन बातों का ध्यान रखते हुए timely apply करें ताकि उनके visa chances ज़ादा बने और वो अपनी मंजिल पर पहुंच सके जो उनके सपने है ऐस्ट्रेलिया जाने के वो उनको साकार कर सके यह बहुत बड़ी बात है सपने सपने ही तो इंसान को एक दिशा देते है उनकी academic percentage पूरी हो जो हम बार बार बता रहे हैं IELTS का score अच्छा हो और जो financial documents और income tax papers उनके proper हो जिससे उनका time waste ना हो क्योंकि 24 by 7 हम लोग उनको अपनी तरुसे help दे रहे हैं मान लिजिए अगर कहीं बाहर रहे हैं relatives उनके जो time हमारे साथ match नहीं करता है तो चलो we welcome them to call in the late as well otherwise तो जो students हैं कोशिश करें कि शाम को 8 बजे तक आप अपनी जो भी query है उसको solve कर लें and हम लोग उनको जो है अपना उसी हिसाब से पूरा guide करते हैं and मेरे खाल जो इतना मैं बताती हूं अगर आपने video ध्यान से सोनी हो मेरी जितने भी हैं हमारे आप facebook page को like कर सकते हैं आप navigators की website देख सकते हैं जितनी information मैं देती हूं अगर आपने उसको ध्यान से देखी हूं तो आपको visa लेने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए जी बिलकुल तो सभी students को ये भी बता दूं कि अगर आप कहीं ज़्यादा दूर रहते हैं navigator overseas के office आने में आपको लगता है कि ज़् जरू जो WhatsApp नमबर इस पर कॉल करके यहां WhatsApp भी कर सकते हैं आपने documents और मैम जो है personally हर चीज को हर document को देखते हैं बच्चों को guide करते हैं ताकि student कहीं भी misguide ना हो और हो सके तो जरूर अपनी documents लेकर इनके office विजिट कीजिए assessment करवाईए मैम की guidance के साथ सही decision लेकर आगे सकते हैं और बहुत थैंक्स मैम के Australia के बारे में आपने students को बहुत खास points जो है बताए हैं ताकि students उन पर ध्यान रखें और अपना timely process शुरू करके अपना वीजा हासल करें आगे भी हम students के लिए और informative videos लेकर आते रहेंगे फिल हाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त thank you so much thank you झाल करें